नमस्कार दोस्तों मैं हितेश गुपता स्वागत करता हूं आपका आपके अपने चैनल मार्केटिंग फंडास पर दोस्तों इस गूगल एड़ सिरीज में हम आपको अलग-अलग वीडियो में हम बता रहे हैं गूगल एड एक्सटेंशन को practically इंप्लिमेंट करना और उसके बेनेफेट्स तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गूगल में सर्च एड़ में प्रॉमोशन एक्सटेंशन का या एड एक्सटेंशन का कैसे यूज़ कर सकते हैं और उसके क्या बेनेफेट्स हैं दोस् दोस्तों extensions का use करना बहुत जरूरी होता है तो आज हम जानेंगे अपने promotion extension कैसे apply करते हैं चलते हैं computer screen पे और सीखते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किस तरीके से हम Google AdWords PC campaign जो search campaign हम बनाते हैं AdWords में उसमें हम promotion extension का use कर सकते हैं कि अगर हमें कोई offer या कुछ भी discount दिखाना है तो हम कैसे हम एड में जो हमारा जो Google AdWords में ad display होता है जब कोई search करता है तो front पे ही ad में हमारा discount या offer promotion देखे जिससे कि लोग attract हो दोस्तों तो हमने यह अपना Google AdWords account open कर लिया है तो Google AdWords account जो हमने open करा अगर आपने account आप नहीं बना हुआ तो आप बनाना सीख सकते हो हमारे YouTube चैनल ने tutorial है वहां से और अपना AdWords account login करें login करने के बाद अगर आप जब भी कोई नया campaign बनाएंगे तो यहां से बनाएंगे आप ठीक है और वो पूरा PPC search campaign होगा तो वो campaign already हमने बना रखा है PPC search campaign इसलिए हम यहां पर बना कर नहीं दिखाएंगे हम सिर्फ extension का use दिखाएंगे वो campaign सीखने के लिए हमारे tutorial में से PPC campaign सीख सकते हैं तो उस PPC campaign का भी link हमारे हम इस वीडियो के अंदर देंगे जिससे के आप वो भी देख सकते हो तो यहां पर new campaign पर नहीं जाएंगे और रेड़ी जो हम यह campaign बना रखे हो उसमें से एक campaign हम चूज करेंगे अब यहां पर प्लस के निशान पर एक्सेंशन पर क्लिक करेंगे अब देखेंगे बहुत सारी एक्सेंशन पर क्लिक करेंगे एक्सेंशन से को वीडियो चैनल में है आप सीख तरी भी यहां पर हम अभी प्रोमोोशन परारे बात करेंगे तो उद्धर क्लिक करेंगे कि यहां पर क्लिक करने के दोस्तों एक्सेंशन करने का अप्सेन आ गया यह एлек्रूप gives फ्लुब तु में यह हमारा जो एड है ठीक है उस एड में ग्रूप में हम कर रहे हैं अब हम यहाँ पर आए अब आप देखिए create new या use existing ठीक है तो हम create new extension पर जाएंगे occasion अगर देखिए आपका कोई product है या आपका कोई occasion है जिसके लिए वो sale लगा रहे हैं तो यहाँ पर अगर वो occasion है option तो आप यहाँ से select कर सकते हो नई है तो आप none भी कर सकते हो अभी जैसे कि मैं कल mother's day है ठीक है तो आज मैं mother's day पर ही click कर देता हूँ ठीक है तो यहाँ mother's day आ गया तो यहाँ पर देखिए लिखा आ रहा है mother's day ठीक है तो अगर for example कोई option नहीं है ठीक है एकोई occasion नहीं है तो यहाँ पर simple discount आएगा ठीक है तो यह देखिए कितना easy है तो हम mother's day पर click करते हैं और language हमारी English रहेगी currency हमारी INR रहेगी क्योंकि हम इंडिया का कर रहे है तो यह देखिए हमारा currency और यह देखिए करेंगे यहाँ पर click करने के बाद यहाँ पर हम put करेंगे के जितना भी आप up to 20% 40% जितना भी आपको देना है तो हम up to 25% discount करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर mother's day पर आप to 25% off तो यहाँ पर हम put कर सकते हैं विवाज हमारी services हैं तो हम website designing पर कर देते हैं ठीक है URL पूटकर के अंदर ही करना है आपको URL पर जाएंगे company का हमारी services हैं वहाँ से भी आप URL ले सकते हो नहीं तो आप normal home page का URL भी ले सकते हो वैसे सबसे best रहता है कि जो service को आप दिखा रहे हो अब यहाँ पर क्योंकि website से related हमने में कोई page ने मना रखा तो मैं home page का दिखा दूँगा या मैं services के page का भी दिखा सकता हूँ तो मैं उस best वही रहता है कि उसी page का URL यूज करो जिसका आप service का या product का आप offer दे रहे हो और उस particular page के URL को ही paste करना है ठीक है तो यह हमने किया यहां पर अगर आपको प्रोमो कोड देना है ठीक है अब देखिए हमारी तो service है बट अगर आपका कोई product है और आपका कोई और start date, end date अगर आपको डालनी है तो आप डाल सकते हो ठीक है और अगर आपको नहीं डालनी है तो आप मढ़ डाली है वैसे जनरली होता है कि जब प्रोमोशन जब हो जी तो कप से कप तक है तो for example वह प्रोमोशन हमारी कल मज़र्स जे है तो बारह तारिक से लेके हमारी 14 तक यह दो दिन की है तो हमने वो कर दिया ठीक है यह URL optional है ज़रूरी नहीं है ठीक है आप save करेंगे इसको अब यह हमारे changes save हो गए ठीक है तो अब हम क्लिक करेंगे तो यह देखिए आप यह सारी के सारी चीज़ा आप देख सकते हैं हमारी हो गई save करा हमने यह हमारा जो extension है वो बन चुका यह अभी under review है अगर यह क्या गयते हैं approved हो गया तो यह हैं पर active हो जाएगा ठीक है दोस्तों तो इस तरीके से आप अपना promotion extension बना सकते हैं जो की इस तरीके से आपका show होगा ठीक है देखिए यहां पर यह देखिए प्रोमो कोड डाला है वो इस तरीके से आप भी अपना promotion extension बना सकते हैं और लोगों को अपने ad की तरफ attract कर सकते हैं को पब्लिक offers, discounts, lucrative offers की ओपर ही आती है तो दोस्तों आज हमने promotion extension के बारे में जाना उमीद करता हूं समझ में आया होगा दोस्तों अगर आपको हमारी ad series पसंद आ रही है प्लीज हमारे चैनल को subscribe कीजिए because इस तरीके से हम बहुत सारी अलग-अलग digital marketing platforms पे ad series लेकर आ रहे हैं ताकि हम आप लोगों को digitally equipped कर पाएं और आपके business या आपके career growth में help कर पाएं तो दोस्तों free of cost है कोई charges नहीं है प्लीज हमारे चैनल को like कीजिए share कीजिए subscribe कीजिए bell icon जोर दबाएगा thank you for watching marketing funda